चलिए हमारा है operating cycle operating cycle का मतलब क्या होता है कि हमारा business के manufacturing process के अंदर कितना time लगेगा और उस time के हिसाब से कितना पैसा हमारा investment रहेगा उस time को बोलते हैं operating cycle एक उसके बाद होता है net operating cycle net operating cycle क्या होता है कि उसके अंदर से कितना time हमारा जो creditor allowed करेगा वो minus कर दें तो operating cycle का हमारा कुछ circle होता है इसके अंदर हम क्या चीज़े सीखने वाले एक number of operating cycle सीखते हैं और एक working capital और एक operating cycle सर operating cycle को अगर हम आगे elaborate करें तो सर operating cycle क्या है operating cycle हमारा एक तरीके से मान लो यह cycle है ring है raw material में कितने दिन लगे WIP तक बनने में WIP से FG में कितने time लगे FG से data में कितने time लगे data से फिर आपका convert होने में कितना time लगा इन total time को add कर दिया जाए तो हम क्या बोलते है net operating cycle सर सभी के formula आपको given है उपर में हर किसी के average आएगा raw material के नीचे आपका purchase आ जाता है WIP के नीचे production और finish में cost of goods sold और debtor के अंदर credit sales और creditor के अंदर credit purchase हमने कुछ questions देख लिये थे इससे related और यह मैंने कहता चलो मैं करा दूँगा तो पहले हम यही question कर लेते हैं कुछ बच्चों ने किया हूँ में भी doubt रहा हूँ तो पहले मैं यह question कर लेता हूँ Sir manufacturing का answer क्या है बता देने हैं सुंदर manufacturing का यह सुंदर manufacturing है अच्छा सुंदरम limited आप इसकी बात कर रहे हो किसका खेर है यह तो सत्यम सुंदरम है नहीं अभी नहीं पहले मैं अभी इसको start कर देता हूँ ठीक है मैं इसको start कर देता हूँ question simple सा question है आज की class इतनी लंबी तो नहीं रहने वाली क्योंकि question करने like है नहीं चलिए पहले हम format प्रपेर कर लें पहले है हुआ है हम आंट हमां अरी नि지 पर्टिकुलर सबसे पहले क्या लेते हैं हम रॉ माटीरियल फॉर्मूला क्या कहता है सर एवरेज रॉ माटीरियल डिवाइड बाई यहाँ पे बड़ी सारी चीजे लिखते हैं जब आपको ध्यान रखेगा जब आपको ओपनिंग रॉ माटीरियल गीवन हो और जब आपको क्लोजिंग रॉ माटीरियल गीवन हो दोनों रॉ माटीरियल गीवन हो तो यहाँ पे हम लेंगे रॉ माटीरियल कंजियूम सर रॉ माटीरियल कंजियूम कैसे निकलेगा RCM रॉ माटीरियल कंजियूम कैसे निकलेगा raw material consume निकलेगा opening stock of raw material plus आपका purchase minus closing stock of raw material तो अगर यहां हम solve करें तो opening stock कितने का है purchase कितने का है purchase यह रहा closing stock कितने का है 11 34,000 सर मैं यहीं पर कुछ काम करूँगा average raw material निकालने के लिए क्या करेंगे यहां कर देते है average raw material सर opening में 10 और closing में 11 तो 10 प्लस 11 दिवाइड टू यानि 10 पान सो पहला आ गया हमारा 10 पान सो डिवाइड बाई इन्टू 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 question में बोला हुआ है नहीं बोला हुआ है 365 first point में किसी को doubt है तो comment कर दीजिए first point में doubt है तो बता दीजिए में ये वाला question करा रहा हूँ पहले आप इससे related doubt बता दीजिए मैंने first point कर दिया किसी को doubt है तो बताइए इसमें clear है second क्या निकालेंगे WIP क्या होता है average और divided by ठीक है और into में 365 तो है ही है अब सर average कैसे निकालेंगे 30,000 और प्लस 3500 यानि अगर मैं यहां पर दिख लूँ average WIP 30,000 प्लस 3500 डिवाइड़ बाई 2 30 30,000 तो चल यह एक तो निकाल लिया हमने 30,250 अब production क्या होता है production का मतलब आपने cost sheet किया है तो cost sheet के अंदर अगर मैं थोड़ा सा hint और idea दे दू cost sheet का जिन बच्चों ने पहले नहीं पढ़ा है तो उनको idea हो जाएगा production कैसे निकलता है जिन बच्चों ने नहीं पढ़ा idea हो जाएगा सबसे पहले होता है opening stock raw material plus हो जाता है purchase minus हो जाता है closing stock raw material जब इनको हम solve करते हैं तो यह आ जाता है इधर consume add हो जाता है direct expense इसको हम नाम देते थे क्या prime cost इसके बाद add कर देते है factory expense add क्या कर देते थे इधर आ जो आ गया जो गया add क्या कर देते थे factory expense इसके बाद यह आ जाता था हमारा factory cost इसके अंदर plus कर देते थे WIP opening वाला minus WIP कर देते थे हम closing वाला यह बताना जरूरी है मुझे यहां आता था net factory cost इसमें plus करते थे admin जब admin plus हो जाता था तब आता था हमारा production इसमें plus opening stock और minus closing stock तब आता था cost of goods sold same यही pattern हमें follow करने है same यही pattern follow करना है तो हमारे वाले questions के अंदर हमें निकालना है production तो production के लिए हमें क्या-क्या चीच चाहिए सबसे पहले चाहिए हमें opening stock किसका plus क्या चाहिए हमें minus क्या करेंगे closing stock किसका तो sir opening stock सवाल में 10,000 था यह 35,000 है और यह 11,000 है plus कर देंगे अगर कोई manufacturing expense वगर हुआ तो ध्यान से देखिए आपका manufacturing expense यहां given है wages तो यह भी plus हो जाएगा manufacturing expense और कितने का given है 15,000 plus कर देंगे हम manufacturing expense add करने के बाद अब आगे चलते है WIP भी plus minus हो जाएगा add opening minus closing opening WIP कितने थे 30 और यह 30 500 ठीक है ना चलिए देख लिजए आप 30 और 3500 इसके बाद क्या कहता है सर इसके अंदर admin भी और add कर दो तो क्या question में admin है बिल्कुल administrative expense भी 15,000 है तो हम उसको भी add कर देंगे plus admin expense 15,000 जब इन सबी को solve करेंगे तो क्या जाएगा हमारा production 10,000 plus 35,000 minus 11,000 plus 15,000 plus 30,000 minus 35,000 plus 15,000 और क्या रह गया कुछ रह गया 35,000 minus 11,000 manufacturing कितना था 15 15 के बाद 30 minus 3500 plus 15 कितने आरे total करना एक बार मेरा एक मिनट रुक जाएगे admin 15 है 10,000 30,000 35,000 35,000 35,000 35,000 एक थोड़ा सा मैं इसमें चेंज करता हूँ थोड़ा सा ये चेंज करता हूँ कि admin नए वाले पैटर्न में admin नहीं था यहाँ नहीं था नहीं वाले cost अगर करी हो तो हाँ इसको factory cost मान लेते है production इसी को मान लेते है ठीक है थोड़ा चेंज कर देते है production इसी को मान लेते है ठीक है तो production अगर हम मान ले तो जो भी आएगा यानि admin खटा देते हैं यहां से admin खटा देते हैं यह क्या आ रहा है है अब देखते हैं 48-500 अब यहां लिख दो 48-500 इंटू 365 बाद में देख लेंगे FG FG में क्या आएगा average WFG divided by यहां क्या आता है COGS और इंटू में 365 चलिए अगर हम finished goods का FG निकाले तो 5,000 और 85-500 मैं यहीं डारेक्ट कर रहा हूँ 5,000 प्लस 85-500 divided by 2 तो यह आ गया 67-50 जिसको समझ में नहीं आ है मैं बता देता हूँ यहां 5,000 प्लस 85-500 divided by 2 करने के बाद आ गया divided cost of goods sold तो sir cost of goods sold में इसी में कुछ part add कर देंगे इसी में admin भी add कर देंगे इतना हो गया opening stock कितने का था और closing stock कितने का था 85-500 48-500 15,000 5,000 और 85-500 यह आ गया सहब 60,000 यहां पर आ जाएगा हमारा 60 365 अब FG के बाद क्या आएगा debtor debtor तो simple sales आ जाएगा average debtor divided by credit sales sir average debtor सवाल में निकल सकता है क्या यहां पर जो debtor given है यह closing debtor होता है मेंसा लेकिन पूरे सवाल में opening debtor नहीं है तो कई बार जब balance sheet में closing debtor given होगा तो उसी को average मान के करना है जैसे कि पिछले सवाल में मैंने एक बार बताया भी था तो इसी को हम average मान के कर लेंगे तो average debtor क्या आने वाला है हमारा सर average debtor आने वाला है 30,000 500 और divide किससे करना है सर divide करना है हमें credit sales तो यहाँ पे credit sales आपको given है एक लाक रुपे तो divided by into 365 अब आ जाते हैं creditor creditor हम less कर देंगे creditor में average creditor सीधा ले लो अब average creditor नहीं पता हो तो जो balance sheet में creditor given होता है उसी को क्या मान लेते हम average creditor तो average creditor कितने का है हमारा 10,000 credit purchase जो यहाँ पे purchase है 35,000 रुपे वही ले ले लेंगे अब सभी को solve कर देते हैं यहाँ गया 112 दिन यहाँ गया 227 दिन यहाँ गया 41 डेज यह देखना गलत तो नहीं आया इसको check कर ले ना वैसे यहाँ गया 112 दिन मतलब point में fraction उपर नीचे हो सकता है यहाँ गया 104 दिन 105 कर देते हैं net आ जाएगा totaling check कर लीजिएगा 387 एक बाद totaling check कर यह तो ज्यादा आ रहे दिन तो 30 250 divided by 48 500 300 पैसे कितना आ रहे हैं यह 27 यह आ रहे हैं 30 250 है 227 ठीक है 387 आंसर भी आपके किताब में गीवन होगा चेक कर लीजिए आंसर चेक कर लीजिए 4-5 दिन का ना कुछ बच्चे किताब से चेक करेंगे तो 4-5 दिन का फरक आ सकता है कितने आ रहे है बुक में हाँ तो 4-5 दिन का फरक आएगा क्योंकि हर जगा मैंने point ignore किया है तो उसमें परेशान नहीं हो ना कि बहिया गलत आ गया है फिर से एक बार quickly बता देते हैं क्या क्या करना था सर हमें average निकालने के किसी में परेशानी नहीं है इस सवाल में average opening में नहीं परेशानी ना average WIP ना FG ना debtor किसी में परेशानी नहीं main point है consume consume क्या होता है opening stock of raw material प्लस में purchase minus में इसके बाद cost of production क्या होता है opening stock of raw material प्लस में purchase प्लस में opening stock of WIP प्लस में आपका manufacturing expense माइनस में closing stock of WIP माइनस closing stock of raw material तो यह आ गया हमारा ultimately आप ध्यान से देखें तो cost of production जो होगा न वो इस एरिये से निकलेगा production का और production के अंदर देखा जाए तो यह सारा का सारा खर्चा हमारा production का ही रहता है सिर्फ FG वाला छोड़के FG तो माल तयार हो चुका है तो सिर्फ मैंने FG वाले point को छोड़ दिया बाकी सभी को मैंने minus कर दिया cost of goods sold सारा आ जाएगा सिर्फ selling distribution expense नहीं आएगा बस यह नहीं आएगा अगर कहीं पर cost of sales लिया जाता तो selling distribution आ जाता इसके बाद credit purchase और credit sales आपको given था सर पेपर में presentation ऐसे ही देना बिलकुल exam में देखो मैं तो side में question दिखा रहा हूँ आपको यही presentation देना है formula और side के side कर दो या formula बाहर लिख दो आपकी मर्जी या book वाले ऐसे करते हैं मेरे साब से यह ज़्याधा best है एक बार में हो जाएगा चलिए sir यह question दिया था कितने बच्चों का doubt है last class में यहाँ पे question बंद हो गया था बताईए किसी का doubt यह question तो मैं कराऊ किसी बच्चे का यह question doubt है तो बताईए इसका answer क्या है बताओ भाई answer पहले का answer बता दो first का 197 1 और दूसरे का साही से देख लो यह answer है ना 2-3 दिन उपर नीचे हो सकता है कहीं 50-60 दिन मत कर देना यह देखिए यह answer है इसका तो झाल झाल